घर में एक दो लोग ऐसे होते ही है जिसे अरबी के पत्ते के पकोड़े वाली सब्जी बहुत पसंद आती है। मेरे घर में भी मेरी बड़ी दी का तो ये बहुत ज्यादा फेवरेट है, इसलिए बिहार से उनकी सासू माँ ने भेजा है ये अरबी के पत्ते, जिसे वो अपने घर पे तो बनाई ही, साथ ही वो यहाँ के लिए भी थोड़ा सा डिलीवर कर दी। पत्ते का कंडीशन थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है क्योंकि ये बिहार से चल के असम को आया है। तो इसे बनाने के लिए ना सबसे पहले इमली को गर्म पानी में भिगो लेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे जिसमें अदरक, लहसुन, मिर्च, धनिया, जीरा, गोल मरीच और साथ ही ऐड कर देंगे हींग और पानी ऐड करके ना फाइन सा पेस्ट तैयार कर लेंगे हम। पत्ते को अच्छे से धो के मैंने सूखने के लिए पहले ही रख दिया था। अब हम बनाएंगे बेसन का घोल। तो लगभग दो कटोरा बेसन, आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर, आधा चम्मच मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक। इसमें ऐड करेंगे अजवाइन को क्रश करके, थोड़ा सा जीरा भी ऐड करेंगे, साथ ही ऐड कर देंगे जो हमने पेस्ट बनाया था। पेस्ट आधा ऐड कर देंगे और आधा को हम ग्रेवी के लिए रख देंगे। इन सभी को मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर इमली वाला पानी भी ऐड कर देंगे बीज को निकाल के और इन सबको मिक्स करेंगे। घोल एकदम गाढ़ा होना चाहिए, पतला थोड़ा भी नहीं। तो हल्का हल्का पानी ऐड करके हम इसे मिक्स करेंगे। एकदम गाढ़ा सा घोल बना के तैयार कर लेंगे। गाढ़ा घोल रहेगा तो पत्ते पे अच्छे से कोट हो पाएगा। तो इसे हम ना हल्का ही पानी ऐड करके मिक्स कर देंगे और ये हमारा घोल बन के तैयार हो गया। यहाँ पर थोड़ा सा नमक कम लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने ऐड किया। अब पत्ते पे ना हम स्प्रेड करेंगे इस घोल को, पूरे पत्ते पे अच्छे से हम लगा लेंगे घोल। अगर पत्ते छोटे बड़े हो तो सबसे बड़े पत्ते को आप सबसे नीचे प्लेस करें, उसके बाद उसके ऊपर बेसन का घोल अच्छे से लगा लें, बेसन का लेप को, और फिर उससे छोटा वाला को हम ऐड करते जाएंगे पत्ता और बेसन का लेप लगाते जाएंगे। लेकिन मेरा सारा पत्ता सेम साइज का था। मैंने सबसे बड़े वाले को ना पांच पत्ते से बनाया है। पांच पत्ते को प्लेस करके मैंने बनाया है सबसे पहला वाला, और बाकी दो में मैंने चार चार पत्ते का यूज किया है। आप ज्यादा मोटा ना बनाएं, ठीक साइज में बनाएं, जिससे ना ये आपको स्टीम करने में भी आसान होगा और कटिंग करने में भी। तो इस वाले को मैंने पांच पत्ते से तैयार किया है और बाकी दो जो मैं बनाऊंगी वो बस चार पत्ते का यूज करके बनाऊंगी। ऐसे ना साइड से आप फोल्ड करें और इसमें भी हम बेसन का लेप लगा देंगे। अब हम इसे नीचे से ना टाइट फोल्ड करते चलेंगे। ये जितना टाइट रहेगा उतना ज़्यादा सही रहेगा, ये जल्दी खुलेगा नहीं। तो आप ऐसे ना एजेस को मोड़ के इसे ना ऐसे फिक्स कर दें। अब हम इसे रख देंगे और स्टीम करने के लिए मैंने मोमो स्टैंड का यूज़ किया है। पानी को गर्म होने रख दिए थे। अब इसमें ना ऐड करके हम बस पंद्रह मिनट स्टीम करेंगे तो ये हमारा बन के तैयार हो जाएगा। तो पंद्रह मिनट में हम इसे एक बार चेक कर लेंगे। तो फोक ऐसे डाल के आप देख सकते हैं, अगर बेसन ना लगे फोक में तो समझ जाए कि आपका अच्छे से पक गया है।
अब हम इसे निकाल लेंगे और ना इसे कट कर लेंगे, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, ऐसे पीसेस में स्लाइसेस में कट कर लेंगे और ना इसे फ्राई कर लेंगे। हम इसे डीप फ्राई नहीं करेंगे, सेलो फ्राई करेंगे और उसके बाद हम इसका सब्जी बनाएंगे। आप ना इसके पकौड़ों को ऐसे भी खा सकते हो और ग्रेवी के साथ भी। तो हम पैन में ऐड करेंगे सरसों का तेल और जैसे ही सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा इसमें हम एक एक पकोड़ा को ऐड करेंगे और ना इसे एक साइड से मीडियम फ्लेम पे क्रिस्पी होने देंगे, फिर पलट के दूसरी साइड से भी क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे और उसके बाद इसे छान के हम निकाल लेंगे। इतना तेल में ही मेरा सारा पकोड़ा अच्छे से तल के निकल गया और ना इसे मैंने तीन टाइम में तल के निकाला है। तो हमारा सारा पकोड़ा तैयार हो गया। आप ज़्यादा करारा फ्राई ना करें वरना ये जला जला टेस्ट। चलिए ग्रेवी बना लेते हैं।
जाएगा।
तो सरसों का तेल में यहाँ पर जीरा और तेज़पत्ता ऐड किया मैंने और फिर जो पेस्ट बचा हुआ था ना अदरक लहसुन वाला वो ऐड कर देंगे। जब तक पेस्ट फ्राई हो रहे हैं हम यहाँ प्याज का पेस्ट बना लेते हैं। तो दो मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके मैंने पेस्ट बना लिया और उसके बाद प्याज का भी पेस्ट को हम ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करके फ्राई कर लेंगे।
सेम।
जार में एक टमाटर को कट करके इसका भी पेस्ट बना लेंगे और टमाटर का भी पेस्ट ऐड करके मसाले में ऐड कर देंगे नमक। सारे बेसिक मसाले हाफ हाफ टेबल स्पून मैंने ऐड किया है और इसके साथ ही ऐड किया मीट मसाला। मीट मसाला ऐड करने से आपका ग्रेवी का टेस्ट बढ़ जाएगा। मसाले को अच्छे से फ्राई करने के बाद इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला एक चम्मच और कसूरी मेथी। पानी ऐड करके मसाले को दो मिनट अच्छे से फ्राई करेंगे हाई फ्लेम पे, फिर ऐड कर देंगे ग्रेवी के अकॉर्डिंग पानी। पानी आप थोड़ा ज़्यादा ही इसमें यूज़ करें क्योंकि हमें पाँच मिनट पानी में अच्छे से बॉयल लाना है ग्रेवी में। जैसे ही पाँच मिनट में हमारे ग्रेवी में अच्छे से बॉयल आ जाएगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे पकोड़ा। पकोड़ा ऐड करने के बाद आपको ज़्यादा देर नहीं पकाना है, दो मिनट बिना ढके इसे पका ले बस ग्रेवी के साथ। ज़्यादा आप पकाओगे तो ये घुलने के चांसेस होंगे, इसलिए आप दो मिनट बस हाई फ्लेम पे बिना ढके पका ले। हम ना इसे दस मिनट बाद सर्व करेंगे तो इसे ढक के छोड़ दिया और दस मिनट बाद ये कुछ इस तरीके का दिख रहा था। ये सच में बहुत टेस्टी लगता है। आप लोग में से किस किस को पसंद है अरबी के पत्ते के पकोड़े की सब्जी कमेंट करें और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। Thank you for watching.